तिन फ्रेंड्स मिलकर एक अफवा फेलवात है पर प्रॉलम था वाई जब इनके अफवा की वज़े से एक लड़की का मर्डर हो गया था अब क्या सच था क्या जूट था यह हम आज के हमारी मूवी कॉसिव यह 2000 की एक मिस्टरी हॉलिवड मूवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो जा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बीना किसी देरी के एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारी में क्यारेक्टर कैथी को लाइबरी में देख सकते है बुक में उसके फ्रेंड जिसका नाम था डेरिक उसके लिए कुछ नोट्स रखे थे इस नोट्स में लिखा था कि आज पार्टी है तुम्हें आना चाहिए तुम अल्रेटी लेट हो चुकियो कैथी ने उसके बाद मान ली और वो पार्टी में आके हम देख सकते हैं कि कैथी डेरिक और ट्रैविस ये तिनों बेस फ्रेंड थे ट्रैविस को एक लड़की पसन आई पर उसमें उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं था कैथी ने कहा कि तुम्हें एक आर्टीस्ट हो लोगों से बहुत ही अच्छे से बात करते हो अच्छे से उने ट्रीट करते हो जाकर उस लड़की के साथ तुम्हें बात करनी चाहि हमेशे उसके फादर इदर उदर रहा करते थे तो उसका पूरा बच्पन होटेल में गया है शायद इसी वज़े से उस जरा वीर्ड लगता है इस बार टेंडर ने केस किया कि ट्रैविस किसका बेटा हो सकता है जब ट्रैविस वापस आया तूने वो फ्री रिंग्स देता ह क्या थी और डेरेक इस बात का बहुत मज़ा ले रहे थे बाद में बार वालों का पता चल जाता है कि एक जूट था और सब को बाहर निकाल दिया ये तिनों फ्रेंज में जनरलीजम पढ़ रहे थे उनके प्रोफेसर लेक्चर में कह रहे थे कि रूमर क्या है और एक पर डेरेक कहता है कि ये सारी एक सेमी चीज है बोलने बोलने से बात फैलती है और उसी की बात में निउस बन जाती है अट दे इंड इन इस चीज़े कुछ भी जादा मैटर नहीं करती है प्रोफेसर को ये बात उतनी जादा अच्छी नहीं लगी थे ये डिसकस कर रहे थे कि अपने सेमिंस्टर के प्रोजेक्ट में ये क्या करेंगे कैथी को एक आड़ा आया कि हमें एक रूमर श्टार्ट करना चाहिए देखते हैं कि कितनी दूर तक फैलता है आजराद भी तिनों मिलकर पार्टी में जाते है डेरेक कैथी के साथ फ्लरट करना चाहता है पर बहुत ही अच्छा लगा था क्याती बाहर फोटोज ले रही थी तो वहाँ पर एक बहुत ही अमीर लड़की अपने बॉइफ्रेंड के साथ आती है इस लड़की का नाम था नयोमी अंदर आने के बाद क्याती की फ्रेंड उसे कहती है कि मैंने सुना कि तुम और प्रोफेसर म जैसे उसे जानता हो इसके बाद इंटिमेट होने के लिए डेरिक उस लड़की के साथ एक रूम में चला जाता है अचानक से उस लड़की की तबियत ज़रा खराब होगे तो डेरिक उसे हेल्प करता है उसने कुछ आवाजे सुनी तो वहाँ वार नयोमी और उसका नयोमी ड्रंक थी और उसका बॉइफ्रेंट उसके साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रहा था वो उसी इसके लिए मना करती है इनके बीच जो भी हुआ एस सारी चीज़े डेरिक ने देख ली नयोमी के बॉइफ्रेंट के चले जाने के पार्ट टेरिक उसे बहुत ही गु के साथ फ्लड करता है कैतीया कि हम दोनों के बीच में कुछ भी हो नहीं सकता डेरिक क्याता कि इससे हमारी फ्रेंड्शिय को कुछ भी फरक नहीं पढ़ेगा ये दोनों किसकरते हैं पर कैती फिर उससे दूरे चली जाती है उसने कहा कि मुझे भी फिल नहीं हुआ अगली दिन ट्राइविस ने प्लान किया कि किस तरीके से इस अफ़ाओ को फैलाने वाले है क्या थी कोई करना ज़रा गलत लग रहा था पर अपना माइंड चेंज कर लेती है यह अफ़ाओ स्टार्ट करते थे और स्लोली स्लोली है फैलती गई फाइनली लोग ये भी कहने लग गए थे कि नायोमी दो-तीन लोगों के साथ उस रूम में थी इस तरीके से रूमर बनी इस बात को लेकर है सब बहुत अस्ते हैं ट्राइविस ने नायोमी के बहुत सारी फोटोज निकाली और एक वॉल पर उससे वो आर्ट बनाने लग जाता है डेरे के देखकर कहता है कि ये बहुत ही अमेजिंग है रिविस खुद का confidence लोग करकर कहता है मैं इतना अमेजिंग हूँ पर फिर भी मैं अमना rain पेह नहीं कर भाता डेरे कहता है कि जो भी बहुत इंटलीजन आर्टिस्ट है उन सब को लगता था कि उनका आर्ड उतना अच्छा नहीं है यही तो में unique बनाता है जब नायोमी की friends उसके बारे में बात करे ही थी तो उस सुन लेती है और इस बात से वो बहुत यपसेट हो गए अगली दिन वो अपने boyfriend को कैफे में लेकर आई उससे बुछती है उस रात actual में हुआ क्या था boyfriend का नाम था बाओ और बाओ कहता है कि उस रात कुछ भी हुआ नहीं तुम ड्रंक थी सो गई और मैं वहाँ से चला गया यही truth है नायोमी इस बात को नहीं मानती तो बाओ गुस्ता होकर वहाँ से चला जाता है यह सारी चीज़े कैथी देख रही थी यह rumor और भी फैल चुकी थी यह जाकर सारे student की interview लेते हैं इन में से बहुत सारे लोग कह रहे थे नायोमी अनकॉंशेस हो गई थी तब भी बाओ ने उसका फायदा उठाया कैथी ज़रा suspicious हो गए अगर यह सच है तो उसके बहुत ही बड़े consequences हो सकता है नायोमी और उसके friend मिलकर discuss कर रहे थे क्या यह सच हो सकता है नायोमी को इसके बारे में कुछ भी idea नहीं था वो सोई होई थी अगर ऐसा कुछ हुआ होता तो शायद उसे पता चाल जाता पर फिर भी वो sure नहीं है कैथी को worried देखकर Travis कहता है कि यह सिर्फ एक rumor है इससे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ेगा उसे क्या पता था कि अगली दिन नायोमी डारेक्ली पुलीस के पास चली जाएगी उसने अपना स्टेट्मेंट दिया तो डिरेक्ट्रों गय थी कि मुझे बहुत अच्छे से डीटेल दो नायोमी हंडर्ड बसें शोर नहीं थी कि बाव ने उसके साथ कुछ किया है भी आने बाव को इन्वेस्टिकेशन के लिए लाया जाता है वो गहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया डिरेक्ट्रों ने कहा कि तुम्हारे फ्रेंड्स तुमसे पूछ रहे थे तुमने कुछ भी बताया नहीं था बाव ने कहा कि उनकी imagination थी जो उन्होंने कहा वो मैंने उन्हें imagine करने दिया पर मैंने कुछ भी किया नहीं था कैथी को जब यह बात पता चली तो गुस्सा हो गए थी वो गहती कि पुलिस अब इसमें involved हो चुके है वो डेरेक से बुछते है कि क्या तुम 100% sure हो कि उससरा नायोमी और बाव की विश में कुछ भी हुआ नहीं था डेरेक कहता है कि मैं 80% sure हो क्याती समझ गए कि डेरेक ने उनसे जूटका है डेरेक कहता है कि जो भी हुआ इसमें हम involved नहीं है पुलिस जो करना होगा वो कर लेंगे अगली दिन बाव नायोमी को sorry कहने के लिए आया नायोमी के friend उसे मिलने देने के लिए रोक रही थी तो बाव और उस friend में ही जगड़ा हो जाता है नायोमी और बाव के samples लेकर उन पर test हुई थी जिन में कुछ भी conclusion आया नहीं था नायोमी के parents बहुत rich और influential थे तो इस वज़े से police पर भी pressure आ रहा था पुलिस फिर से जाकर वाव को arrest कर लेते है रात में Kathy नायोमी को मिलने के लाई Kathy उसे बुछ थी कि party में जो भी हुआ था क्या इस बात को लेकर तुम sure हो नायोमी के city से इसके बारे में Kathy को जो पता चला तो उसने कहा कि डेरिक भी वही से है डेरिक का नाम सुनकर नायोमी बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गए वो Kathy को room से बाहर निकाल देती है घर आकर Kathy ने डेरिक को confirm किया वो गहती है कि तुम और नायोमी एक ही स्कुल में थे और तुम उसे जानते भी नहीं इस तरीके से क्यों प्रिटेंट कर रहे हो डेरिक ने कहा कि मैं एक्चुल में उसे नहीं जानता था Kathy कैथी को तुम्हारा नाम सुनकर डिस्टरब हो गई थी ऐसा क्यों हुआ डेरिक ने कहा कि मुझे बहुत सारी लड़किया लाइक करती थी नायोमी ने इस तरीके से बिहेव क्यों किया इसके बारा में मुझे नहीं पता वो उसके करीब आ गया और कहता है कि मैं तुमसे कवे भी जूट नहीं कहूंगा ये दोनों फिर किस करते हैं और इंटिमेट हो गए सुबा होने वर भी नायोमी की बात कैती के माइंड से जानी रही थी वो डेरिक लिए उसकी सीटी में आगे उसने उनकी स्कूल की एरबुक देखी उसे उसे पता चलता है कि डेरिक और नायोमी ये दोनों कपल थे जाकर उसकूल की प्रिंसिबल से बात करती है उसने बुचा कि नायोमी और डेरिक की वीच में क्या कुछ हुआ था प्रिंसिबल उसे तुरन स्कूल से बाहर निकाल देते है यह बहुत ही suspicious था वो आवर एक teacher दे जो Kathy को कुछ बताना चाहती थी बाहर आने के बाद Kathy ने उसे insist किया तो बता थी कि rich लोग उन्हें जो भी लगता है वो वो कर डालते हैं और बाद में उन्हें कुछ भी consequences भूगतने नहीं पड़ते टीचर ने उसे बता दिया कि Derek ने Naomi को जबरदस्ति की थी Derek ने Kathy को जोट बोला इस बात से वो बहुत ही गुशा होके और उसे confront कर दिया Derek कहता है कि मैं और Naomi एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे एक राद हम करीब आ गए और intimate हो गए उसके बाद सुभा Naomi ने सबसे कहा कि मैंने उसे जबरदस्ति की थी वो एक छोटी बच्ची की तरह behave कर रही थी Derek कहता है कि Naomi ने मेरी पूरी reputation खराब कर दी मेरे parents भी मुझसे बात नहीं करते Derek ने Naomi के खिलाब जो rumor फेल आए इस सिर्फ उसे एक बदला लेने का एक वे था अगली दिन कैथी ने जाकर Derek 2 से बात के उसे सब को सच-चच बता दिया पर Derek 2 उसकी बात नहीं मानती है Derek 2 को Derek ने अल्डेडी बताय था कैथी और बाव की बीच में relationship है तो इस वाज़े से उसकी कोई भी बात तो मानने के लिए ready नहीं थी इसके बात कैथी ट्राविस के बास आगे कैथी है हमें सब को सच-चच बता देना चाहिए ट्राविस कहता है कि Derek हमेशा मुझे बहुत ही help करता है उसके खिलाफ वो नहीं जा सकता कैथी घर आकर बहुत ही upset थी वो रो रही थी और Derek उसे मना लेता है वो रात में अब नहीं में से मिलने के लिए जा रहा था पर रस्ते में उसे बाव देखा ये रूमर फैलाने की वज़े से बाव उस पर बहुत ही जादा गुसा था उसे बहुत मारता है डेरेक उसे कहता है कि नाव में एक पागल लड़ किये उसने जो मेरे साथ किया यही चीज़ उसने तुम्हारे साथ भी किये बाव उसके बाद माननी रहा था तो उसे वो बहुत मारता है उसके बाद वो नाव में के पास पहुँच गया डेरेक ने कहा कि तुम्हारे एक जोट ने मेरी पूरी लाइब बरबाद कर दी तो मैंने तुमसे बदला लिया उससा तुम्हारे और बाओ की विच में कुछ भी हुआ नहीं था पर मुझे पता था कि अगर मैंने अफ़ा फैला थी तुम्हारा घटिया दिमाग तुमसे फिर से कहेगा कि बाओ ने तुम्हारे साथ जबर्दस्थी की थी और तुमने वही किया गुसा होकर नाओमी उसे मारने लग जाती है तो फिर से डेरेक उसे जबर्दस्थी करने रख गया उसे रूम से बाहर निकाल देती है गर आकर डेरिक कहती से गहता कि मैंने उसे सब कुछ सच सच बता दिया है नावमी के साथ फाइट के वज़े से डेरिक के फेस पर निशान बन गए थे ट्राविस बाहर से आकर गहता कि नावमी की डेथ हो चुकी है थोड़ी दर में एक डिरेक्ट्व इन्वेस्टिकेशन के लिए वहाँ पर पहुच आते है उन्होंने कहा कि कल राद तुम नावमी के रूम पर गए थे हमने उसके बॉडी बस ट्रगल की निशान देखे यह कोई सुसाइड नहीं थी तो उसका किसी ने मर्डर किया है डेरेक्ट के फेस के निशान के बारे में डिरेक्ट्व ने उससे पूचा वो कहता है कि मेरी बाओ के साथ फाइट हुई थे इससे वो निशान आय हुए है डिरेक्ट्व इसके बाद चले जाते है और डेरेक्ट्व होकर नयोमी के घर पर चला गया वहाँ पर बहुत सारे पुलीस इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे वो घर पर आया तो कहती कहती कि हमें सचच बता कि उस रात हुआ क्या डेरेक्ट कहता है कि मैंने उसका मर्डर नहीं किया हमारे बीच में कुछ ट्रगल हुआ था तो शायद इस वज़े से पुलीस को लग सकता है कि मैंने उसका मर्डर किया पर इसा कुछ भी नहीं हुआ वो ट्रेविस से कहता है कि तुम पुलीस को बता देना कि उस रात में तुमारे साथ ही था उसने कहती कि फोटो से दे दी और कहता है कि तुमारे रूम में जाकर रख आओ अगली दिन डेरिक जब क्लास से वापस आता है तो उसके घर में पुलीस थै वो कहता है कि तुमारे खिलाफ हमारे पास बहुत सारे सबूत है जो फोटो डेरेक ने ट्रेविस को दी थी, यह फोटो ट्रेविस ने face देरेक के रूम में रख दी थी, क्योंकि इसमें उषामिल नहीं हो सकता डेरेक पुलीस को ट्रेविस का प्रोजेक़् दिखाता है, कहता है यहाँ पर सारी जगा नेामी की फोटो लगे हुई है वो उससे obsessed है और सब कुछ उसने ही किया है पुलीस ने कहा कि मैं तुम्हारे hairs लेकर जा रहा हूँ मुझे बता है कि तुमने ही murder किया है ये DNA match कर जाएगा और उसके बाद मैं तुम्हें arrest कर लोगा इस सबसे Derek डर गया रात में वहाँ से भागने लग गया Travis को बता चल गया था कि Derek ने उसे frame करने की कुशिश किया वो gun buy कर लेता है और Derek पर लगाता है उसने कहा कि तुम इस तरीके से भाग नहीं सकते है तुमने जो भी किया इसकी सजा तुम्हें होनी ही चाहिए Kathy आपर पहुची और उन्हें समझाने की कुशिश कर दिया जब इस बात को मानने रहा था Derek डिस्टब हो गया हो कहता कि मैं मर्डरर नहीं हूँ मैंने Naomi के साथ जबर्दस्ती की थी पर मैं मर्डरर हूँ नहीं Naomi ये सब डिसर्व कर दिया उसने जब ये सब बात बोली तो सारे पुलीस वहाबर पहुच गया उपर से Naomi नीचे आती है वह भी जिन्दा आती है Derek से सज बुलवाने के लिए ये सब लोगों ने मिलकर प्लान किया था सज मुझे में Derek न Naomi के साथ जबर्दस्ती की थी और ये बाद अब सब को पता चल गी और इनके पास प्रूफ भी था अब इसके बाद Derek को जेल हो जाएगी Derek खुद को बचाने के लिए किसी को भी फ्रेम करने के लिए रेडी था पर इसकी सजा उसे भूगत नी पड़े अगर आपको एक्स्प्रेंशन अचा लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा यह वह सारी मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीज चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दानों में मत भूलिएगा हवावीज से में लेंगे और एक ने मुवीज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे